ये डॉग ब्रीड आपको दिख रहा होगा, आपको लग रहा होगा कि ये मिक्सड ब्रीड हमें क्यों दिखा रहे हो और ये इतना जो है वीक डॉग ब्रीड हमें क्यों बता रहे हो। तो आपको बता दूं ये कोई भी मिक्सड डॉग ब्रीड नहीं है, ये एक original pure German shepherd dog breed है। अब काफ़ी लोग जो है हैरान हो गए होंगे कि ये अभी बहुत छोटा है इसलिए इसकी हेल्थ ऐसी है, या फिर कुछ वजह होगी, बीमारी होगी। इनको कोई भी बीमारी नहीं है, ऊपर से इसकी एज भी काफ़ी ज़्यादा है। तो इसकी पीछे की रीज़न क्या है, क्यों ये german shepherd ऐसा हो गया है। साथ साथ आप में से कई सारे डॉग ओनर्स जो है यही गलती कर रहे हो, जिसके वजह से आपकी डॉग ब्रीड की हेल्थ भी नहीं बढ़ रही है, साथ साथ वो जो है वीक का वीक रह रहा है और आप बोल रहे हो मैं सब कुछ दे रहा हूँ क्यों नहीं हो रहा है। जो है काफ़ी लोगों को जो है एजुकेशन नहीं होता, इन्फॉर्मेशन नहीं होती, उसके कारण ये सब गलतियाँ हो, हो जाती है उनसे भी और डॉग ब्रीड को भी भुगतना पड़ता है। तो आज की वीडियो में मैं बताऊंगा कि क्यों आपका डॉग ब्रीड जो है ऐसा हो जा रहा है, क्यों ये डॉग ब्रीड ऐसा है और कैसे इस डॉग ब्रीड को जो है अच्छा वापस से healthy बना सकते हैं। तो वीडियो को पूरी ज़रूर देखना, काफ़ी इंपॉर्टेंट है, काफ़ी इन्फॉर्मेटिव है। चैनल पे नहीं हो तो सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर लीजिए, क्योंकि हम आपके डॉग ब्रीड के लिए ऐसी इन्फॉर्मेटिव वीडियो लाते रहते हैं। सबसे पहले तो ये डॉग ब्रीड अच्छा खासा बड़ा है, जैसे कि आप बोलोगे कि कितने कितने दिन का हो सकता है, तो ये आराम से 150, 160, 170 दिन का है, इसमें से एक है। और इसका वेट है, आप बोलोगे कि वेट तो अच्छा खासा होगा, फिर नहीं, इसका वेट बराबर से आठ के जी, साढ़े आठ के जी भी नहीं है। अब आप बोलोगे कि सर ये इतना वीक है, इसके पीछे कुछ रीज़न होगा कि क्या हुआ, किस गलतियों के कारण हुआ, वो हमें भी बताइए ताकि हम ना दोहराए। तो सबसे पहले इस डॉग ब्रीड की वैक्सीनेशन एक भी बार नहीं हुई है। अब आप लोग में से काफ़ी लोग को लग रहा होगा ये तो कॉमन चीज़ें ही बता रहा है, लेकिन ये चीज़ सुन लीजिए पहले, फिर देखिए इंपॉर्टेंट है कि नहीं है। इनके जो ओनर थे उनको पता ही नहीं था कि इन डॉग ब्रीड को जो है वैक्सीनेशन देनी है, कब देनी है, जब बॉर्न हो जाए उसके बाद, फिर जब कंटिन्यूसली लगती है, मंथली लगती है, फिर बाद में ईयरली लगती है। वैक्सीनेशन की ज़रा भी नॉलेज ना होने के कारण उन्हें पता ही नहीं है कि इसे वैक्सीनेशन भी देनी पड़ती है, जिससे वो आगे चल के जो है अलग-अलग डिजीज़ से बचता है, इसकी जो हेल्थ ऐसी नहीं होगी, साथ-साथ जो है रैबिस का ख़तरा भी नहीं होता। तो वैक्सीनेशन तो हुई नहीं है। सेकंड, खाने में उनको लगता है कि क्या है, हम लोग जो खा रहे हैं वही दे रहे हैं, उससे इसको हेल्थ क्यों नहीं बढ़ेगी। तो ये जो रोटी सब्जी जो भी वो खा रहे हैं वो देते रह गए, और इसके कारण सबसे मेजर वजह बनी कि इसकी हेल्थ ऐसी रह गई है, जिसमें वेट भी नहीं है अच्छे से। और दूसरे लोगों को काफ़ी कंप्लेन आती है कि मेरा डॉग ब्रीड भौंकता नहीं है स्ट्रेंजर्स को देख के, मेरा डॉग ब्रीड जो है लगता नहीं है तगड़ा, तो कैसे लगेगा उसको अगर आप जो है प्रॉपर खिला ही नहीं रहे हो, खाने में ऐसा सब चीज़ें दे रहे हो, साथ साथ आपके डॉग ब्रीड की प्रॉपर नॉलेज से केयर ही नहीं कर रहे हो, तो डॉग ब्रीड का हाल तो यही होना है, उसमें एनर्जी नहीं रहेगी, वीक ही रहेगा ना वो।
तो खाने में जो है डाइट प्लान का जो है अनबैलेंस diet plan का होने के कारण भी ये सी हालत आपके डॉग ब्रीड की हो सकती है। खाने में प्रॉपर diet plan, जो चीज़ें हार्मफुल है वो नहीं देनी है, जो चीज़ें अच्छी है वो देनी है, इसके कारण जो है आपका डॉग ब्रीड की हेल्थ अच्छी रहती है। अब काफ़ी लोग बोलेंगे खाना तो मैं अच्छा दे रहा हूँ, मेरे डॉग ब्रीड में क्यों ग्रोथ नहीं हो रही? डिवॉर्मिंग वजह हो सकती है। काफ़ी लोगों को इसकी नॉलेज है ही नहीं कि आपके डॉग ब्रीड की डिवॉर्मिंग करानी पड़ती है। अगर डिवॉर्मिंग नहीं कराओगे तो जितना भी अच्छा खाना खिला रहे हो वेस्ट जा रहा है, क्योंकि सब तो अंदर पेट के अंदर के जो कीड़े हो जाते हैं वही खा रहे हैं। तो डॉग ब्रीड की डिवॉर्मिंग ज़रूर से कराए। अब ये हमारे चैनल पर आप फॉलो करते होंगे, सब्सक्राइब करते होंगे तो ये चीज़ें आपको पता होगी और इन सब चीज़ों से तो बच गए होंगे। लेकिन एडवांस में जानिए कि क्या चीज़ें और हो सकती है। ये दोनों होने के बावजूद भी अगर आप उसको जो है एक ही चीज़ खाने को दे रहे हो, समझ लो रोटी दे रहे हो सिर्फ, और आप सोच रहे हो कि आपका डॉग ब्रीड की हेल्थ अच्छी होगी, नहीं। आपके डॉग ब्रीड को डॉग फूड की नीड होती है, protein, vitamin, calcium, omega, fatty acid, ये सब उसको रिक्वायरमेंट होती है। काफ़ी लोग बोलते हैं कि रोटी छाछ दे रहा हो तो बहुत हो गया ना होममेड फूड में, नहीं, डॉग फूड देना पड़ता है वरना skin प्रॉब्लम्स हो सकती है। साथ साथ जो है उसको जो है आपको राइस में एग Mix करके या फिर आप जो है घर पे ही ऐसा खाना बना लीजिए जो कि प्रोटीन से भरा हो और न्यूट्रिशन से भरा हो। जैसे कि ये वीडियो है, मैंने एक बनाया था अपने डॉग ब्रीड के लिए, उसके उसमें आप देख सकते हो मैंने घर पे ही बनाया और इसमें मैंने कितना कुछ ऐड किया है जिससे अपने डॉग ब्रीड को जो है अलग अलग न्यूट्रिशंस, विटामिन, कैल्शियम सब कुछ मिले और वो healthy रहे। तो प्रॉपर diet plan बनाना काफ़ी ज़रूरी है और खाने में काफ़ी प्रॉपर चीज़ें देना ज़रूरी है, क्योंकि ये फैमिली मेम्बर की तरह होता है, अपना बच्चा होता है, तो इनको खाना अच्छा चाहिए होता है। आप ऐसा नहीं कि कुछ भी दे रहे हो, जिनका पेट भरना चाहिए वो इम्पोर्टेंट है, नहीं, पेट किससे भर रहा है वो भी ज़रूरी होता है। तो ये चीज़ें हो गई। अब काफ़ी लोग बोलेंगे कि सर जो है मैंने तो अपने डॉग ब्रीड को ये चीज़ें जो है आपने बताया उसमें से दो तीन चीज़ें फॉलो की, दो तीन नहीं की, तो अब क्या करूँ, अब क्या करना चाहिए, कैसे इस मिस्टेक को सुधारूँ। सबसे पहले diet plan एक अच्छा सा बना लीजिए। diet plan आपको ऑनलाइन भी मिल जाएंगे, यूट्यूब पे भी मिल जाएंगे और आप अपने वेट से भी पूछ सकते हो कि मेरे डॉग ब्रीड को जो है प्रॉब्लम हो रही है। लेकिन खास याद रहिए, आपने जो वेट के पास पहले से ले जा रहे हो उसकी हेल्थ सुधारने के लिए, उसने कभी ऐसा सब बताया नहीं कि diet plan के बदले कि पहले वैक्सीनेशन करा लो, डिवॉर्मिंग करा लो, खाने में जो ख़राब चीज़ें दे रहे हो वो बंद करो। तो आपको वेट बदलने की ज़रूरत है। एक अच्छा वेट होना भी काफ़ी ज़रूरी होता है, जो आपके डॉग ब्रीड को healthy रखने में, फिट रखने में सबसे ज़्यादा मदद करता है। तो सबसे पहले एक अच्छा सा वेट सिलेक्ट कर लीजिए जो उसकी हेल्थ को ऐसे ही सिर्फ पैसों के लिए ना जज करे, आपको बताए रियली प्रॉब्लम क्या है। सेकंड, आप क्या कर सकते हो कि उसी वेट से पूछ के, जो न्यू वाला होगा उससे पूछ के जो है अब आपके डॉग ब्रीड को जो है मल्टीविटामिन्स की जो है सिरप्स आती है या फिर गोलियाँ आती है वो देना कब पूछ सकते हो, क्योंकि डॉग ब्रीड की हेल्थ के हिसाब से देना होगा, इसलिए वेट को आपको पूछना होगा। साथ साथ एक प्रॉपर diet plan बना लीजिए, जिसे मैंने बताया कि इस जिस एज में उस एज में क्या क्या दे सकते हो। ऐसा नहीं कि डॉग ब्रीड अभी छोटा और उसको दे रहे हो एग्स या फिर दे रहे हो चिकन, नहीं, जब एज होती है प्रॉपर उस हिसाब से देना होता है। अभी डॉग ब्रीड एक महीने का, दो महीने का, तीन महीने का है तो ठीक है, अभी ग्रोथ हो सकती है, बहुत अच्छी हो सकती है इस एज में।
लेकिन अगर आपका डॉग ब्रीड पाँच छः महीने का हो गया और आप उसकी ग्रोथ अच्छे से नहीं हो रही, तो जो चीज़ें इस एज में दे सकते हो वो चीज़ें देना स्टार्ट कर दीजिए और अच्छे से हेल्थ बना सकते हो, कोई इतना इशू नहीं है। अगर आप नॉनवेज दे सकते हो तो काफ़ी अच्छी बात है, काफ़ी नॉनवेज से जो है बेनिफिट्स होंगे। अगर नहीं दे सकते हो तो वेज में क्या दे सकते हो आप, पनीर दे सकते हो, टोफू दे सकते हो, जो है अलग अलग काफ़ी सारे फ्रूट्स आते हैं, वेजिटेबल्स आते हैं जो आप अपने डॉग ब्रीड को दे सकते हो, उनके लिए सेफ़ भी है। ऐसा नहीं कि सारे सेफ़ है, नहीं, कुछ कुछ ही है जो देने हैं, तो वो भी आप ऐड कर सकते हो आपके डॉग ब्रीड के डाइट में, जिससे कि जो इसका धीरे धीरे हेल्थ इंक्रीज़ हो, फर अच्छे हो, बाहर के जैसे डॉग ब्रीड आप देखते हो वैसा बनेगा। इसके बीच में याद रहे कि आपके डॉग ब्रीड को अगर आपको लग रहा है कि कुछ हेल्थ प्रॉब्लम है, इशू है, तो ज़रूर से उसका इलाज या फिर चेकअप ज़रूर करा लीजिए। क्योंकि काफ़ी लोगों को ऐसा लगता है कि मैं तो सब कुछ कर रहा हूँ, सब कुछ बोला है वो सब कर रहा हूँ, खाना वाना सब दे रहा हूँ, मे भी उसको जो है हेल्थ इशू हो सकता है, तो एक बार चेकअप ज़रूर से करा लीजिए, जिससे कि आपको भी सेटिस्फाई होगा और जो है डॉग ब्रीड भी हेल्थी रहेगा। कोई चांस आप ले नहीं पाओगे, क्योंकि आपको लग रहा होगा कि क्या ही होगा, पता चलेगा कि आगे कुछ बड़ी प्रॉब्लम हो, तो ऐसा ना हो, उससे अच्छा तो हम एक बार चेकअप करा लें। तो ये सारी बड़ी बड़ी गलतियां हैं जो लोग करते हैं या फिर अपने डॉग ब्रीड को हेल्दी बनाने के वक्त बिना सोचे समझे बहुत सारा ऐड कर देते हैं एक ही दिन में। तो ऐसी सब गलतियां मत कीजिए, धीरे धीरे होगा। अगर आपको ग्रो भी करना है तो ऐसा नहीं कि जो दस दिन में पंद्रह दिन में हो जाएगा, नहीं, थोड़ा टाइम लगेगा, प्रॉपरली फॉलो कीजिए, ज़रूर से होगा। डॉग ब्रीड भी हेल्दी बनेगा, बाकी जैसे डॉग ब्रीड बनते हैं वैसा बनेगा, भौंकने भी लगेगा अच्छे से, और प्रॉपर सिक्योरिटी जैसे गार्ड डॉग चाहिए आपको वैसा भी बनेगा। तो वीडियो को ज़रूर से ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को शेयर कीजिए ताकि उनके डॉग ब्रीड के साथ कभी ऐसा ना हो और वो हेल्दी रहे। वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल पर नहीं हो तो सब्सक्राइब कीजिए। मिलता हूँ मैं आपको ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ।